दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से। जहाँ दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बॉबी देओल और अक्षय कुमार की साल 2001 में 21 सितंबर को रिलीज हुई थी फ़िल्म अजनबी। अजनबी फ़िल्म के बारे में हम बात करेंगे, जानेंगे इसके बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में, हिट और फ्लॉप के बारे में, बजट के बारे में, और साथ ही साथ हम आपको बताने वाले हैं अजनबी फ़िल्म से जुड़ी 11 ऐसी बातें जो शायद आपको नहीं पता होंगी। तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। दोस्तों, सबसे पहले आप इस वीडियो को दिल से लाइक कर दीजिए और अगर आप भी जानना चाहते हैं अपनी पसंद की किसी भी मूवी के बारे में तो आप हमें कमेंट में लिख सकते हैं और चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। दोस्तों, अगर बात करें फ़िल्म अजनबी की तो अक्षय कुमार, बॉबी देओल, करीना कपूर और बिपाशा बसु हमें इस फ़िल्म में नजर आए थे। डायरेक्टर थे इस फ़िल्म के अब्बास मस्तान। तकरीबन 15 करोड़ रुपए के बजट में बनाई गई थी ये फ़िल्म और इस फ़िल्म ने इंडिया में 17 करोड़ रुपए का कारोबार किया था और पूरे वर्ल्ड में 32 करोड़ रुपए कमाए थे। और ये क्राइम मिस्ट्री थ्रिलर फ़िल्म थी और फ़िल्म हुई थी बॉक्स ऑफिस पर एवरेज। चलिए दोस्तों, बात कर लेते हैं अजनबी फ़िल्म से जुड़े कुछ फैक्ट के बारे में। नंबर एक, दोस्तों अजनबी फ़िल्म अक्षय कुमार के लिए खास साबित हुई थी क्योंकि अजनबी फ़िल्म के बाद अक्षय कुमार की फिल्में बॉक्स ऑफिस पर धूम मचाने लगी और बॉक्स ऑफिस पर अच्छा खासा कारोबार करने लगी थी। नंबर दो, अजनबी फ़िल्म में अक्षय कुमार ने विलन का रोल निभाया था और उनको इस रोल के लिए काफी तारीफें मिली थी और उनको बेस्ट विलन के लिए फिल्म फेयर अवार्ड भी मिला था। नंबर तीन, दोस्तों अजनबी फ़िल्म बिपाशा बासु की डेब्यू फ़िल्म थी। नंबर चार, अक्षय कुमार ने अब्बास मस्तान के साथ ये दूसरी फ़िल्म की थी। इससे पहले साल उन्नीस सौ बयानवे में अक्षय कुमार ने अब्बास मस्तान के साथ खिलाड़ी फ़िल्म में काम किया था। नंबर पांच, अजनबी फ़िल्म की शूटिंग के दौरान बॉबी देओल और करीना कपूर में काफी नाराजगी हुई और ये नाराजगी इस कदर ज्यादा बढ़ी कि दोनों ने एक दूसरे के साथ पांच सालों तक कोई फ़िल्म नहीं की, कोई काम नहीं किया। पांच साल के बाद दोनों दोस्ती फ़िल्म में नजर आए थे। नंबर छह, बिपाशा बसु को फ़िल्म अजनबी के लिए बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड दिया गया था। नंबर सात, ऐसा पहली बार हुआ था जब हिंदी फिल्मों में पत्नी की अदला बदली का विषय इस्तेमाल किया गया था। नंबर आठ, अदनान सामी ने पहली बार किसी हिंदी फ़िल्म में महबूबा महबूबा गाना गाया था जो काफी हिट हुआ था। नंबर नौ, सबसे पहले शाहरुख खान को अक्षय कुमार वाले किरदार की पेशकश की गई थी, लेकिन शाहरुख खान विलन का रोल नहीं करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने इस फ़िल्म में काम नहीं किया। नंबर दस, करीना कपूर और बिपाशा बसु के बीच फ़िल्म की शूटिंग के दौरान काफी लड़ाई हो रही थी और दोनों की कभी एक दूसरे के साथ नहीं बन रही थी। करीना कपूर ने तो बिपाशा बसु का नाम काली बिल्ली तक रख दिया था। नंबर ग्यारह, सबसे पहले बॉबी देओल को अक्षय कुमार वाले, जो अक्षय कुमार ने विलन का रोल निभाया था, सबसे पहले ये रोल की पेशकश की गई थी बॉबी देओल को, लेकिन बॉबी देओल ने मना कर दिया क्योंकि उनको लगा कि सोल्जर फिल्म सफल हुई है बॉक्स ऑफिस पर और उन्होंने उसमें सकारात्मक रोल निभाया था, तो इसलिए उन्होंने सोचा कि मुझे इसमें निगेटिव रोल नहीं करना चाहिए, मुझे सकारात्मक रोल ही करना चाहिए। तो इस वजह से उन्होंने अक्षय कुमार वाले रोल के लिए मना कर दिया था। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आप हमें कमेंट में अपनी पसंद की किसी भी मूवी के बारे में पूछ सकते हैं। Thank you.